देखो, जो गेम चेंजर हमारा आएगा ना, जिससे गेम पलट जाएगा, जिससे आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, वो है Chemistry. फिजिकल Chemistry के शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कराएंगे जिसमें फॉर्मूला होंगे, short notes free of cost short notes provide होंगे। एनसीईआरटी के लाइन वन लाइन आपको याद होनी चाहिए। कैसे हो बच्चों, ड्यूका एकेडमी आपका स्वागत करता है और मैं हूं आपका Chemistry टीचर अमन। हम आज बात करने वाले हैं NEET की, ऐसा एग्ज़ाम जो आपको डॉक्टर बनने का सपना आपका साकार करेगा। देश के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, एम्स में, ऐसे मेडिकल कॉलेज में आपका एडमिशन होगा। कौन से एग्ज़ाम के थ्रू? NEET के थ्रू। जैसा कि आपको पता है कि NEET के एग्ज़ाम में अब कुछ ही दिन बचे हैं और बच्चों पे अलग तरह का प्रेशर है, कैसे NEET को टैकल किया जाए। ठीक है, हम उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, मैं अमन, Chemistry फैकल्टी, आज आपको पूरी स्ट्रेटजी ए टू जेड बताने वाला हूँ डिटेल के साथ, कैसे टैकल करना है, कैसे करना है। एनालिसिस हम Chemistry के बारे में ज़्यादा करने वाले हैं। ठीक है, देखो डिटेल्ड में बच्चे हम बात करते हैं, एक एक सब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं। जैसा कि हमें पता है कि NEET में तीन सेक्शन होते हैं बच्चे। पहला सेक्शन होता है बायोलॉजी का, पहला सेक्शन होता है NEET में किसका? बायोलॉजी का। दूसरा सेक्शन होता है बच्चे फिजिक्स का, फिजिक्स का। और तीसरा सेक्शन होता है बच्चे Chemistry का। ठीक है, Chemistry का। जैसा कि हमें पता है बायोलॉजी हमारा 360 मार्क्स का होता है। कितने का? 360 मार्क्स का होता है। और फिजिक्स हमारा 180 का होता है एंड Chemistry भी हमारा 180 का होता है। टोटल 720 मार्क्स के आपके पेपर NEET के होने वाले हैं। कितने मार्क्स के होने वाले हैं? 720 मार्क्स के पेपर होंगे। 720 में कैसे आपको मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर सकते हो, इसकी स्ट्रेटजी हम आपको बताने वाले हैं। ठीक है, ध्यान से सुनना। तो देखो, किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में यदि अपने को एडमिशन लेना है, आपको एडमिशन लेना है, तो किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज, मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए जो मिनिमम मार्क्स की रिक्वायरमेंट होती है बच्चे, वो होती है 600 मार्क्स। 600 प्लस मार्क्स आएगा तभी आपका अच्छे सरकारी कॉलेज में ना एडमिशन हो पाएगा, अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो पाएगा। इतने मार्क्स कम से कम आपके ओवरऑल आने चाहिए। कितने? 720 मार्क्स में से 600 मार्क्स तो आपके बिल्कुल ही आने चाहिए NEET में। ठीक है बच्चे, देखो यदि कोई लड़का, कोई बच्चा मेडिकल का स्टूडेंट है तो बायोलॉजी तो उसका अच्छा होना चाहिए, ये तो मेरा मानना है, क्योंकि बायो उसने इसलिए ऑप्ट की हुई है क्योंकि बायो उसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट होगा। तो किसी भी अच्छे बच्चे का 360 में से बायो में जो मिनिमम स्कोर होना चाहिए वो 320 प्लस तो होगा ही होगा, इस बात की तो गारंटी होनी ही चाहिए, ये तो मस्ट है और मैक्सिमम बच्चों का होता भी है बायो में। 320 प्लस मार्क्स तो बायो में आपके आने चाहिए और आते भी होंगे।
ठीक है। तो बायोलॉजी तो अपना आप स्कोर कर सकते हो। यदि मैं फिजिक्स की बात करूं तो कोई भी बच्चा जो फिजिक्स मेडिकल की तैयारी कर रहा है ना, उसको फिजिक्स में बहुत डर लगता है। कोई भी बच्चा, एवरेज बच्चे की बात कर रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका फिजिक्स स्ट्रांग हुआ, बट एक एवरेज बच्चा फिजिक्स में डरता है, डरता है, उसका फिजिक्स जनरली वीक होता है, मैं ये मान के चलता हूँ। तो बहुत बच्चों का स्ट्रांग भी होगा, हो सकता है बहुत का स्ट्रांग हो, मैं एक एवरेज बच्चे की बात करूंगा। तो फिजिक्स में बच्चे मान लो कि 120 प्लस स्कोर आप करते हो, सपोज करो 120 110 स्कोर आप कर रहे हो, ये मोर देन इनफ है, ठीक है। टोटल हम बात करेंगे तो हमारे 440 के आसपास हो गए, ठीक है। गेम चेंजर हमारा आएगा ना, जिससे गेम पलट जाएगा, जिससे आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, वो है Chemistry. Chemistry हमारा एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपकी रैंक को बहुत ऊपर लेके जाएगा या आपके कट ऑफ के स्कोर को भी एक बहुत ही अच्छे लेवल तक पहुंचाएगा। तो Chemistry हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, है? Chemistry में एक ऐसा जादू, एक ऐसी चीज बताऊंगा आपको, एक ऐसा मंत्र बताऊंगा, एक ऐसा फॉर्मूला बताऊंगा, एक ऐसी स्ट्रेटजी आपको बताऊंगा जिसमें आपके 160 मिनिमम है, मिनिमम आप उतना कर लो जितना मैं बता रहा हूं, और सारे मटेरियल्स आपको हम अवेलेबल कराएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं अमन, Chemistry फैकल्टी, पिछले आठ साल से Chemistry में पढ़ा रहा हूं और आपको, आपके लिए मैं हमेशा अवेलेबल रहूंगा। हमारा ईमेल आईडी आपके पास दे दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप उस पर ईमेल करो, अपने डाउट्स बताओ, आप अपना नंबर दे सकते हो, हम उस पर कॉल करेंगे, मैं खुद पर्सनली उस पर कॉल करूंगा और आपके डाउट को सॉल्व करूंगा। बहुत सारे बच्चे मेरे एम्स में पढ़ रहे हैं, है ना, गवर्नमेंट कॉलेजेसों में पढ़ रहे हैं, ठीक है, मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहे हैं, है ना। तो ऐसे बच्चे ना आज भी मेरे से डाउट पूछते हैं कि सर कैसे प्रोसीड करना, ठीक है। तो आपका कोई भी डाउट हो उसको हम टैकल करेंगे। आपका ईमेल आईडी मेरे पास, हमारा ईमेल आईडी आपके पास अवेलेबल है, इस ईमेल आईडी पे हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में। इस ईमेल आईडी पे आप मेल करो, अपनी प्रॉब्लम्स हमारे साथ शेयर करो, आप अपना नंबर दे सकते हो, हम आपको कॉल करेंगे, मैं आपको पर्सनली कॉल करूंगा और पर्सनली आपके सारे डाउट्स क्लियर करूंगा, जो भी आपके डाउट है, personal one to one level पे, है ना, वन टू वन लेवल पे हम बात करेंगे ना कि कैसे आपको समझ के ना आपकी हेल्प मैं कर सकता हूँ, जो हेल्प बनेगी मैं वो आपकी करूंगा, ठीक है। तो 160 मार्क्स लाने की स्ट्रेटेजी आज मैं आपको बताने वाला हूँ, कैसे प्लस आएंगे, है ना। ये स्ट्रेटेजी आपने लगा ली, 160 170 तो मिनिमम एवरेज बच्चा भी लेके आएगा, ये मेरी गारंटी है, आपको अभी पता चल जाएगा। तो देखो हम आगे बात करते हैं, तो हमने क्या देखा कि हमारे पास Chemistry के अंदर क्या है कि आपके पास 180 मार्क्स का पेपर होता है। जैसा कि हमें पता है Chemistry के अंदर बच्चे तीन सेक्शन होते हैं, Chemistry में इन जनरल तीन सेक्शन होते हैं, है ना। Chemistry के अंदर तीन सेक्शन है। पहला सेक्शन है हमारा फिजिकल Chemistry का, फिजिकल Chemistry का। दूसरा सेक्शन है हमारा इनऑर्गेनिक Chemistry का, एंड लास्ट सेक्शन है हमारा ऑर्गेनिक Chemistry का। हम इसके बारे में बात करेंगे डिटेल्स में। देखो ऑन एन एवरेज एनालिसिस करके आप ये ध्यान दोगे, देखोगे जैसा कि हमने देखा है हर साल का, उसमें ये होता है कि फिजिक्स में, फिजिकल सॉरी फिजिकल Chemistry में, फिजिकल Chemistry में आपके जो मैक्स क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऑन एन एवरेज 18 टू 19 क्वेश्चन आपके आएंगे। 18 टू 19 क्वेश्चन आपके फिजिकल Chemistry में आते हैं। 18 से 19 क्वेश्चन आपके फिजिकल Chemistry में आएंगे, ठीक है। इनऑर्गेनिक Chemistry में आपके 15 टू 18 क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं, ठीक है। और हम ऑर्गेनिक की बात करें तो ऑर्गेनिक में जो अपना क्वेश्चन आता है वो आपका 19 टू 20 क्वेश्चन आने के average on an average chances, ठीक है। तो फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है। हर, हर पार्ट का अपना अपना इंपॉर्टेंट है। फिजिकल का भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, इनऑर्गेनिक का भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, सिमिलरली आपका ऑर्गेनिक का भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। हम हर चीज़ को बाइफर्केट करके डिटेल में देखने वाले हैं कि सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है। चलो सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चे फिजिकल की, फिजिकल Chemistry की हम बात करते हैं। हमने क्या देखा है कि फिजिकल Chemistry जो हमारा है, ठीक है, फिजिकल Chemistry के अंदर, फिजिकल Chemistry के अंदर जो चैप्टर्स हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट उसको करने का तरीका है कि क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे ना वो मोस्टली ना न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो न्यूमेरिकली क्वेश्चन को आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो यानी कि इसमें आपको क्या होना चाहिए, फॉर्मूले पता होना चाहिए, सारे के सारे फॉर्मूला आपको पास आना चाहिए, है ना। फॉर्मूला आपको पता हो, फॉर्मूला आपको पता हो, ठीक है। फॉर्मूला करो, उसके बाद एनसीईआरटी के, एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस लगाओ एंड प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाओ, है ना, प्रीवियस ईयर के, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, ठीक है। एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस एंड प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, ये इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से हमें एक आइडिया लग जाता है कि ऐसे क्वेश्चन वो पूछता है, है ना। इंटरचेंज डेटा करके कई बार वो क्वेश्चंस पूछ देता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है आपके पास, ठीक है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लगाओ, एनसीईआरटी लगाओ, फॉर्मूला लगाओ। देखो फिजिकल Chemistry में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, सारा फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। इसको करने का सबसे सही तरीका है, आप एक ए फोर साइज शीट्स लो, उसमें सारे फॉर्मूले को नोट डाउन करो। आपको अब टाइम नहीं है, आपको वो भी करने की आवश्यकता नहीं है, हम प्रोवाइड कराएंगे। हम क्या प्रोवाइड कराएंगे आपको, हम प्रोवाइड कराने वाले हैं आपको फिजिकल Chemistry के शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कराएंगे जिसमें फॉर्मूले होंगे, short notes free of cost short notes provide होंगे। वो शॉर्ट नोट्स आपको क्या करेंगे, आपको एक एक चैप्टर्स के ना फॉर्मूले कंडेंस करके गिवन होंगे और उसको समझाया गया होगा, और उसके बेसिस पे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में वो भी गिवन होगा। समझ में आया? हम ये करने वाले हैं। तो फॉर्मूला और उसके शॉर्ट नोट्स ये हम प्रोवाइड करेंगे। तो शॉर्ट नोट्स जो है वो इंपॉर्टेंट है। जितने भी शॉर्ट नोट्स होते हैं ना फॉर्मूले के हर चैप्टर के, वो आपके पास होने चाहिए, है ना। फॉर्मूले देखो और सारे क्वेश्चन लगाना स्टार्ट करो। लिख के प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चन, लिख के प्रैक्टिस करनी है, चाहे वो फॉर्मूला हो चाहे वो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे। इतना काम कर लो, एक क्वेश्चन आपसे नहीं छूटने वाला, ये मेरी गारंटी है। यदि क्वेश्चन छूट रहा है तो आप बोलो अमन भैया को फोन करना, अमन भैया को मेल करना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि फिजिकल Chemistry के अंदर फॉर्मूला आपको अच्छे से तैयार होना चाहिए, फॉर्मूला आपको अच्छे से तैयार होना चाहिए और उसके बेसिस पे क्वेश्चंस करो एनसीईआरटी की एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा, इतना कर लो काफ़ी है, इससे ज़्यादा नहीं करना, ठीक है। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। यदि मैं बात करूं इनऑर्गेनिक Chemistry की, किसकी बात कर रहे हैं हम? इनऑर्गेनिक की। तो इनऑर्गेनिक में, इनऑर्गेनिक में जो हमारा एनसीईआरटी है ना, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी जो है ना वो रामचरितमानस है। इनऑर्गेनिक में एनसीईआरटी के अलावा कुछ नहीं है। एनसीईआरटी की लाइन वन लाइन आपको याद होनी चाहिए। एनसीईआरटी का जो जिस्ट है ना, जो शॉर्ट करके, जो उसके कंडेंस करके आपके पास अवेलेबल हो कम टाइम में पढ़ने के लिए, वो हम प्रोवाइड करवा रहे हैं। एनसीईआरटी के शॉर्ट नोट्स भी, शॉर्ट नोट्स भी एनसीईआरटी के आपके पास क्या होंगे, अवेलेबल होंगे। शॉर्ट नोट्स, कोई दिक्कत नहीं है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हाईलाइटेड भी होगा आपके पास, जिससे आप उसकी तैयारी कर सकते हो। तो इनऑर्गेनिक Chemistry में एनसीईआरटी पढ़ो और एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करो एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ। कौन से क्वेश्चन लगाने हैं आपको? प्रीवियस ईयर के, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। इतना कर लो काफी इनऑर्गेनिक Chemistry में, और कुछ नहीं करना। एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करने हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने हैं, सिंपल है, और उससे ज्यादा कुछ नहीं। एनसीईआरटी के सारी थ्योरी आपके पास होनी चाहिए। एनसीईआरटी आपको पढ़ने में बोरिंग लगती है, इंटरेस्टिंग नहीं लगती, तो एनसीईआरटी के शॉर्ट नोट्स हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं, अवेलेबल है साइट्स पे, आप जाओ उसको पढ़ो, उसको समझो। कोई दिक्कत होगी तो मुझे मेल करो, मैं आपके लिए अवेलेबल हूँ। आप अपनी प्रॉब्लम ईमेल करो, आप ईमेल आईडी आपकी दे रखी है हमारे पास, आप ईमेल करो अपने प्रॉब्लम, ठीक है, हम आपको कॉल करेंगे, हम आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। एक एक चीज़ समझ में आया? इनऑर्गेनिक Chemistry आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसान है। यदि मैं बात करूं ऑर्गेनिक की, सपोज मैं बात करता हूं ऑर्गेनिक की, किसकी बात करता हूं मैं? ऑर्गेनिक Chemistry की। ऑर्गेनिक Chemistry के अंदर जैसा कि हमने बात करी कि ऑर्गेनिक Chemistry के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एनसीईआरटी के रिएक्शंस। एनसीईआरटी के रिएक्शंस आपको टिप्स पे याद होने चाहिए। पहली बात तो ये एनसीईआरटी के रिएक्शंस आपको याद होने चाहिए, पहली बात ये ध्यान रखनी है, ठीक है। तो एनसीईआरटी के रिएक्शंस याद करने का तरीका क्या है? रटना तो पॉसिबल नहीं है ना, तो उसको याद करने के लिए छोटे छोटे नेमोनिक्स होंगे, वो हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, वो याद करेंगे। तो एनसीईआरटी के क्वेश्चंस आपको याद होने चाहिए, पहली चीज़ तो ये एनसीईआरटी के रिएक्शंस। उसके बाद हमारा आता है नेम रिएक्शन। क्या आता है? नेम रिएक्शन। जितने भी नेम रिएक्शन है ना, उससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो नेम रिएक्शन आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। तो नेम रिएक्शन की भी नेमोनिक्स आपके पास अवेलेबल होगी, हर जितने भी नेम रिएक्शन है, है ना, उसको आपको याद है। उसके बाद अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो है ही, क्या करना है अपने को? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना, उसको प्रैक्टिस करनी है, बस इतना ही करना है अपने को। तीनों सेक्शन मैंने आपको बता दिए, फिजिकल के, ऑर्गेनिक के एंड इनऑर्गेनिक के, इससे ज़्यादा नहीं करना। फिजिकल के क्या करोगे? फॉर्मूला, और उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। इनऑर्गेनिक के NCERT, previous year question and organic के रिएक्शंस। समझ में आया? कोई दिक्कत है? इसके बाद कोई भी प्रॉब्लम है उसके लिए हम अवेलेबल हैं आपके पास, ईमेल आईडी की मैंने, आप उस पर अपनी प्रॉब्लम मेल करो, हम आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, ठीक है। सारे मटेरियल्स आपके पास अवेलेबल होंगे, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अच्छे से पढ़ाई करनी है, प्रेशर बिल्कुल नहीं लेना, ठीक है। जितना कूल डाउन रहोगे एग्जाम में उतना ही फायदा होगा, उतना ही आप रिलीज होके काम कर पाओगे। तो प्रेशर मत लो बच्चे, प्रेशर लेने से कुछ नहीं है ना। हम आपके साथ हैं, मिलके काम करेंगे, मिलके NEET को टैकल करने वाले हैं। इसीलिए पेपर के अंदर आप बस पढ़ने में ध्यान लगाओ, बाकी टेंशन हमारा है, प्लानिंग हम कर रहे हैं, सब हम करेंगे, आप बस पढ़ाई करो, पढ़ाई करो आप, और आप जितने मटेरियल चाहिए वो हम आपके पास अवेलेबल करवा, आपको पढ़ाई करनी और कुछ नहीं करना। तो फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक में ये ध्यान रखो। तो मैं आपको ये गारंटी देता हूँ कि आपके जो मार्क्स हैं वो खुद ब खुद आपके इंक्रीज हो जाएंगे, है ना। दैट इज कितने मार्क्स आपके मिनिमम आने चाहिए? मिनिमम 160 प्लस मार्क्स तो इससे आएंगे ही आएंगे। मैं बाइफर्केट करके आपको समझा चुका हूँ, ठीक है। ऑल द बेस्ट बच्चों, अच्छे से पढ़ाई करो, कोई भी दिक्कत हो तो डुका अकेडमी को मेल करो, आप अपनी प्रॉब्लम बताओ, मुझे अपनी प्रॉब्लम बताओ, हम आपको फ़ोन करेंगे, हम आपको कॉल करेंगे, हम आपकी सहायता के लिए अवेलेबल रहेंगे, ठीक है बच्चों। All the best.